अभी रिसेंटली मैंने एक Horror फिल्म देखी, Immaculate, starring Sydney Sweeney. Immaculate को डायरेक्ट किया है माइकल मोहन ने और Immaculate में मनी हाइस्ट के प्रोफेसर भी हैं एल्वारो मोर्ते। Immaculate एक रिलीजियस Horror है। Immaculate की कहानी इटली के एक चर्च में सेट है। Immaculate के टाइम पीरियड को माइकल मोहन ने काफ़ी वेग रखा है। वो तो एक सीन है मूवी में जिसमें फादर सेल सेल फोन का यूज करते हैं, जिससे आइडिया लग जाता है कि मूवी मॉडर्न टाइम्स में सेट है। अदरवाइज इसको एटीन सेंचुरी का कह के भी पास किया जा सकता था। इसके अलावा Immaculate की जो टोन है वो काफ़ी अनसेटलिंग है और क्वाइट है। बहुत सारे सीन्स ऐसे हैं जो बहुत ही ज़्यादा क्वाइट है और जिस तरह की रिमोट लोकेशन पे ये चर्च है वहाँ दूर दूर तक सिविलाइजेशन का कोई नामो निशान ही नहीं है। आसपास सिर्फ और सिर्फ जंगल है। तो इस जगह पे एक अलग ही किस्म की खामोशी होती है और ये जो खामोशी है ये बहुत ही ज़्यादा खौफनाक है। अकेले तो हम रात में अपने घर में भी डर जाते हैं और ये तो एक बहुत ही सुनसान जगह पे चर्च है। अब ये जो शांति है ना, ये इस फिल्म के लिए वर्क करती है क्योंकि एक Horror फिल्म है। ये जो चर्च है इसमें सिर्फ नन्स है, फादर है और बस सन्नाटा। तो इस मूवी की बड़ी एटमॉस्फेरिक वाइब है और इस फिल्म की जो टोन है वो इसके ओपनिंग सीन से ही सेट हो जाती है। ओपनिंग सीन में हम देखते हैं कि चर्च में एक नन है जो बहुत ही ज़्यादा घबराई हुई हालत में चर्च से रातों रात भागने की कोशिश कर रही है। कुछ तो ऐसा हुआ होगा जिसकी वजह से वो इतनी घबराई हुई है, पर वो गेट तक ही पहुंचती है कि उसको चार पांच नन पकड़ लेती हैं और उसका पैर तोड़ देती हैं। हड्डियों के टूटने की आवाज़ से लेकर हम उन हड्डियों को शरीर से बाहर निकलते हुए भी देखते हैं और इसी से इस फिल्म की टोन सेट हो जाती है कि ये मूवी काफ़ी ज़्यादा ब्लडी और Disturbing होने वाली है। फिल्म में बहुत सारा खून खराबा है। इनफैक्ट Immaculate का जो क्लाइमैक्स है वो तो पूरा किलिंग स्प्री है। तो अगर आप स्क्रीन पे खून नहीं देख पाते हो तो ये फिल्म आपके लिए बिल्कुल भी नहीं है। Immaculate में Cecilia का कैरेक्टर Sydney Sweeney ने प्ले किया है। Cecilia का बचपन में एक एक्सीडेंट हो जाता है जिसमें सफोकेशन की वजह से उसकी मौत हो जाती है और फिर सात मिनट के बाद वो वापस से जिंदा हो जाती है। यूं कह सकते हो कि वो मर के वापस जिंदा हो गई और तभी से उसकी जीसस में आस्था बहुत बढ़ जाती है और उसको लगने लगता है कि जीसस ने उसको जिंदा रखा है किसी वजह से, किसी काम के लिए। तो बचपन से वो इसी खोज में है कि वो रीजन क्या है, वो वजह क्या है कि वो आज तक जिंदा है। और खुद ही की खोज में वो नन बनने के लिए इटली आती है, जहां चर्च में वो नन बनने के लिए वॉज भी लेती है, पर कुछ ही समय के बाद वो प्रेग्नेंट हो जाती है, जबकि उसने अपनी चेस्टिसिटी वाले वाव को तोड़ा भी नहीं होता है। That means कि वो बिना इंटरकोर्स किए प्रेग्नेंट हो जाती है, जैसे मदर मैरी की कोख से जीसस पैदा हुए थे, ठीक वैसे ही। He was born without sin, without intercourse.
अब ये चीज़ रियल में तो पॉसिबल नहीं है, तो Immaculate हमें यही दिखाती है कि कैसे कुछ लोग रिलीजन की आड़ में प्रोपेगेंडा फैलाते हैं। वो Cecilia के पेट में जो बच्चा है उसको मिरेकल चाइल्ड कहने लग जाते हैं, जबकि उस बच्चे की हकीकत क्या है वो Cecilia को छोड़ के बाकी सबको पता है। तो ये Immaculate काफी सारी थीम्स को टच करती है, जैसे कि रिलीजियस थीम हो गई, प्रो चॉइस हो गई, पर किसी भी थीम को डीपली एक्सप्लोर नहीं करती। एंड I think ये सबसे बड़ा मेजर फ्लॉ है इस मूवी का। अगर ये इन थीम्स को और अच्छे से एक्सप्लोर करती तो ये फिल्म और भी ज्यादा बेहतर होती। हालांकि Sydney Sweeney की परफॉर्मेंस बहुत ही औसम है। Sydney Sweeney is the new scream queen और सिडनी के जो रोने वाले सीन्स है ना वो बहुत ही ज्यादा पेनफुल है। स्पेशली वो जिस तरह से बेबस फील करती है ना, और वो जो होपलेसनेस है वो आपको भी फील होने लगेगी उनको होपलेस देख के। और सच में बहुत सारे रोने वाले सीन्स हैं उनके। उनके रोने में जो दर्द है ना और ये जो स्क्रीम्स है ना उनकी, ये आपको डराएंगी कई दिनों तक। और फिल्म में Sydney Sweeney को काफी बॉडी रिवीलिंग कपड़े भी पहनाए, तो पहले तो मुझे लगा कि फिल्म मेकर के बहुत ही गलत इंटेंशंस है, but then I quickly realised कि जब से सिडनी चर्च आई है तभी से सब लोग उसको यही कह रहे हैं कि तुम कितनी खूबसूरत हो, तुम बहुत ही ज्यादा खूबसूरत हो। सारी नन्स उसकी ब्यूटी से इम्प्रेस्ड है और कुछ जेलस भी हैं। एक तो उसको मारने की कोशिश भी करती है। तो मे बी Cecilia की खूबसूरती ऑडियंस को फील कराने के लिए उन्होंने उसको इतने बॉडी रिवीलिंग क्लोथ्स पहनाए। इसके अलावा मुझे बेनेडेटा पोर्केरेली की परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छी लगी। उनकी परफॉर्मेंस में एक विटीनेस है, एक लेड बैक स्टाइल है, थोड़ी एजी है। उसकी और Cecilia की जो कॉन्वर्जेशन है ना वो मुझे काफ़ी पसंद आ रही थी और उन दोनों की केमिस्ट्री भी बहुत अच्छी लग रही थी। बस उनको स्क्रीन टाइम थोड़ा और मिलना चाहिए था और स्क्रीन टाइम तो एल्वारो मोर्तो को भी काफ़ी कम मिला है। बट एज अ विलन वो काफ़ी सही लग रहे थे, but of course best performance तो Sydney Sweeney की है। विजुअली Immaculate काफ़ी अच्छी है और इसकी सिनेमेटोग्राफी भी मुझे पसंद आई, पर कुछ सीन्स प्रॉपरली लिट नहीं है। कुछ सीन्स में नॉइज और ग्रेन्स दिख रहे थे जो कि दिखने नहीं चाहिए, और ऐसा तभी होता है जब सीन्स की लाइटिंग अच्छे से नहीं होती है या फिर एक्सपोजर प्रॉपरली बैलेंस नहीं होता है। इसकी वजह से कुछ सीन्स में Immaculate सेवेंटीज की लो बजट फिल्म लग रही थी। मूवी का फर्स्ट और सेकंड एक्ट देखकर ऐसा लग रहा था जैसे Immaculate को जेम्स वान ने बनाया है, क्योंकि जंप स्केयर ही इतनी सारी है। कुछ जंप स्केयर्स अच्छे से लैंड करते हैं तो कुछ फ्लैट पड़ रहे थे। जैसे एक सीन में Cecilia कन्फेशन कर रही होती है, वो काफी वेल शॉट है और वेल एडिटेड भी है, और उसमें जो जंप स्केयर है वो मुझे बहुत ज्यादा पसंद आई। जिस तरीके से वो जो गैलरी है ना वो लंबी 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 हो रही थी, वो बढ़िया लग रहा था देखने में। फर्स्ट और सेकंड एक्ट में कुछ चीजें बहुत ही ज्यादा जेनरिक भी है, जैसे क्रो का खिड़की से टकराकर मर जाना या फिर किसी का छत से गिरना। ये वो चीजें है जो ऑलमोस्ट हर एक Horror फिल्म में हमें देखने को मिलती हैं। पर जब मूवी का थर्ड एक्ट शुरू होता है और वो जो किलिंग स्प्री है ना मूवी में वो शुरू होता है, तो मूवी का एक अलग ही लेवल सेट हो जाता है, मूवी का बार बहुत ज्यादा हाई हो जाता है। और फाइनली जब ये सीन आता है ना मूवी के एंड में, आप मूवी की सारी कमियां भूल जाओगे और आपको सिर्फ और सिर्फ यही सीन याद रहने वाला है। इस तरह के सीन्स मेन स्ट्रीम मूवीज में रेयरली देखने को मिलते हैं। It's very shocking. ये सीन देखकर मुझे ऐसा लगा जैसे राइटर ने पहले ये सीन लिखा और उसके बाद बाकी की स्टोरी लिखी इस सीन तक पहुंचने के लिए। और ये सीन है तो काफी इम्पैक्टफुल। Immaculate उन मूवीज में से है जो वैसे तो बड़ी मीडियोकर सी लगती है, पर अपनी एंडिंग की वजह से हाई रेटिंग ले जाती है। इसका एंडिंग सीन बहुत ही ज्यादा इंप्रेसिव है। बाकी सब छोड़ो, अगर आपको खून खराबा देखना है, कुछ शॉकिंग देखना है, कुछ बहुत ही ज्यादा Disturbing देखना है ना, तो Immaculate देखना। Immaculate को इसके क्लाइमैक्स के लिए और Sydney Sweeney की परफॉर्मेंस के लिए देखो।